मंगलवार को रतनी प्रखंड के लाखापुर रोड से अजय बिघा धावापुर और सिकंदरपुर से मेवा बाजार पथ निर्माण कार्य का स्थानीय विधायक कुमार कृष्णमोहन उर्फ सुदय यादव ने नारियल फोड़कर विधिवत शिलान्यास किया। इस मौके पर उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए विधायक सुदय यादव ने कहा कि इस पथ का उपयोग इस क्षेत्र के लिए, लोगों के लिए काफी महत्वपूर्ण है। इस पथ की उपयोगिता इस क्षेत्र के लोगों के लिए महत्वपूर्ण होने के बावजूद इसकी स्थिति काफी जर्जर हो गई थी। इस पथ निर्माण की मांग ग्रामीण लंबे समय से कर रहे थे। लोगों की मांग को ध्यान में रखते हुए विधायक ने कहा कि उन्होंने इस पथ के निर्माण को लेकर पहल की, साथ ही प्राथमिकता के आधार पर स्वीकृति दिलाई। विधायक सुदय यादव ने कहा कि अब इस सड़क के बन जाने से लोगों को आवागमन में काफी सहूलियत होगी। विधायक सुदय यादव ने कहा कि ग्रामीणों की समस्याओं का निदान कराने के लिए हम लगातार प्रयासरत रहते हैं। विधायक सुदय यादव ने मौजूद लोगों को सरकार की योजनाओं के बारे में विस्तार से जानकारी दी, साथ ही योजनाओं का लाभ लेने के लिए ग्रामीणों को आगे आने का आह्वान भी किया। सुदय यादव ने ग्रामीणों को अपनी देखरेख में पथ का निर्माण गुणवत्तापूर्ण करवाने का निर्देश दिया है। सड़क निर्माण कार्य में गुणवत्ता के साथ खिलवाड़ करने वाले संवेदक पर कार्रवाई की बात कही। इस मौके पर लाखापुर पंचायत के मुखिया अमरेंद्र यादव, झुनाठी पंचायत के मुखिया पति सुरेश यादव, रतनी प्रखंड अध्यक्ष नौशाद आलम, राजद नेता महेंद्र यादव, श्याम सुंदर यादव, किरानी यादव, डब्लू सिंह मुखिया मृत्युंजय यादव, सुरेश यादव और अन्य लोग मौजूद थे।